हेलो स्टुडेंट, हाव आ यू आ यू आ यू आ यू आ फाई इन प्रिबेस लेक्चुर महने हम लोगों ने चप्टर नुमर बंस पढ़ा है ठीक है मैंने चप्टर नुमर बंस टाट किया था उसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा था तो कि टाइपस अप सॉलिड कवर किया प्रिश्टालाइपश करीक बंस उस्टाइब है था था तो कि तो ऐसे तीडтом का मीं फॉरा शॉमर लेकिन वोड़े समसे स्माल प्रपोजन में से तुछ ओंटैंड समध सा वगिए वologic थाहां वहां है नहीं मैं मैंट मैंने दिने ने सब्सक्राइब करते हैं कि ज्वांग का फिर ने टोफिक वोस बिदियुस क्वा टले कैं आ करते हैं Conversion of sunlight into electricity, मतलब जो sunlight ये उसको electricity में हो क्या करता है, convert परता है, ठीक है? Next, जो emorphous solid है, to emorphous solid short range के होगे है, और crystalline, crystalline की हमें क्या पढ़ने है, example तो उसके example में metal भी आसकते है, non-metal भी आसकते है, और compound भी आसकते है, ठीक है? तो metal में है, Fe, Cu and He, non-metal है, lyca, sulfur, phosphorus, iodine, compound है, NaCl, ZlS and nectarine, तो ये क्या थे, example of crystalline Next, classification, classification of solid में, उसका on the basis of intermolecular forces उसका 4-technic classification किया हुआ है, तो जो intermolecular forces के अपोड़ी classification है, तो वो forces के बारे में, आप सब लोग 11 पे पर चुते हैं, क्या कुमसे पुर्सिते हैं? तो क्या 1 वाटरबार, 2 अपर पुर्सिस, 3 ओवलेट पॉर्सिस, 6 चुते हैं वोग 6 पेटलिक निए, तो ये चारों पॉर्सिते हैं, उसके अपोड़ियोग, मतलब को अपुर्स के अपूलेंगे को इसना कया हुआ है क्लासिपेटेशन हो थैंक यू